हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ms institute में। तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में मैं आप सभी को बताने वाला हूं class 11th monthly exam October के लिए Economics यानी अर्थशास्त्र का ओरिजिनल Question Paper का Answer key. तो आप सभी फ्रेंड्स अगर क्लास 11th में है और आपका अगर Economics यानी अर्थशास्त्र का एग्जाम है तो आप सभी आज के क्लास को भूल से भी मिस नहीं कीजिएगा, एक एक क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले अगर आप सभी चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आप सभी चलिए क्लास को शुरू करते हैं, याद करते चलिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स, किसने कहा अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? तो आप याद रखिएगा एक का राइट आंसर सी लगा के आना है, एडम स्मिथ, ठीक है। दूसरा नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पूछा गया दूसरा नंबर, सांख्यिकी माध्यमों का विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी है? तो दो का राइट आंसर ए हो जाएगा, ए एल बार्टले ने दी है। नेक्स्ट तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर पूछा गया है अर्थशास्त्र की दुर्लभता संबंधी परिभाषा के प्रतिपादक कौन है? तो तीसरा का राइट आंसर आपको लगा के आना है ऑप्शन नंबर बी रॉबिन्स, ठीक है। चार नंबर देखिए, सांख्यिकी का पिता किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स चार का राइट आंसर बी लगा के आना है आपको, गॉटफ्राइड ओकेनवाल को, ठीक है। पांच नंबर देखिए, सांख्यिकी शब्द का प्रयोग किया जाता है, तो सांख्यिकी शब्द का प्रयोग जो है एक वचन में और बहुवचन में किया जाता है। राइट आंसर पांच का सी हो जाएगा। छह नंबर देखिए, सांख्यिकी का प्रयोग किया जाता है, तो आप याद रखिएगा सांख्यिकी का प्रयोग जो किया जाता है वो यानी व्यवसायों द्वारा और उसके बाद वैज्ञानिकों द्वारा, अर्थशास्त्रियों द्वारा, तीनों के द्वारा किया जाता है। सो राइट आंसर डी हो जाएगा। आप चलते हैं सात नंबर देखिए, द्वितीयक समंक होते हैं। द्वितीयक समंक क्या होते हैं? तो सात का राइट आंसर सी हो जाएगा, प्रकाशित आंकड़ा और अनुसंधान द्वारा एकत्रित आंकड़ा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आठ नंबर देखिए, निम्नांकित एक निर्देशन विधि के लाभ है, तो राइट आंसर आठ का आपको ध्यान रखना है, मितव्ययिता और उसके बाद वैज्ञानिक शीघ्र निष्कर्ष, ये तीनों जो है ना यानी निदर्शन विधि के लाभ है। राइट आंसर आठ का डी हो जाएगा। नौ नंबर देखिए, निम्न में एक प्रत्यक्ष व्यक्ति अनुसंधान के लाभ है, तो आप याद रखिएगा नौ का राइट आंसर डी हो जाएगा, शुद्धता। दस नंबर देखिए, भारत में प्रत्येक वर्ष में जनगणना की जाती है। भारत में जो जनगणना होती है तो वो कब? तो आप याद रखिएगा यानी दस साल के बाद, ठीक है। कितना साल के बाद? दस साल के बाद जो है ना यानी भारत में जो है ना जनगणना की जाती है, ठीक है। आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, भूलिएगा नहीं। आप याद रखिएगा सबसे पहले जो हुआ था जनगणना यानी इससे पहले तो दो हज़ार ग्यारह में हुआ था, ठीक है। उसके बाद दो हज़ार इक्कीस में होना था जनगणना, जो कि अभी तक जो है ना नहीं किया गया है, ठीक है। ये आप याद रखिएगा। तो भारत में प्रत्येक वर्ष जनगणना दस साल के बाद होता है। अब ग्यारह नंबर देखें, वह योग व्यक्ति जो आंकड़ा संग्रह करता है उसे क्या कहते हैं? बताइए, वह कौन, वह व्यक्ति जो आंकड़ा को संग्रह करता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो आप याद रखिएगा ग्यारह का right answer option number B हो जाएगा, गणनाकार। ठीक है, अब चलते हैं बारह नंबर। बारह नंबर पूछा गया है किसी अनुसंधान के लिए मूल रूप से संकलित समंकों को क्या कहते हैं? तो आप याद रखिएगा बारह का ए प्राथमिक कहते हैं। तेरह नंबर देखिए, समग्र के यहाँ पर देखिए समग्र के एक छोटे से भाग को क्या कहते हैं? बताइए, समग्र के एक छोटे से भाग को हम लोग क्या कहते हैं? तो आप याद रखिएगा तेरह का बी हो जाएगा, यानी निदर्श और प्रतिदर्श। ठीक है, अब चलते हैं यहाँ पर चौदह नंबर, निम्न में कौन सा चर खंडित है? तो आप याद रखिएगा फ्रेंड्स चौदह का सी लगा के आइएगा, छात्रों की संख्या एक खंडित है। अब चलते हैं पंद्रह नंबर, तथ्यों को उनकी समानता एवं विशेषताओं के आधार पर क्रमबद्ध करने की क्रिया है, तो वो क्या है? तो आप याद रखिएगा पंद्रह का सी लगा के आइएगा, वर्गीकरण। ठीक है, सोलह नंबर देखिए फटाफट आप सभी, सोलह नंबर पूछा गया है जब निचली और ऊपरी दोनों सीमाओं पर विचार करते हैं तो ऐसे वर्ग क्या कहलाता है? तो सोलह का राइट आंसर बी हो जाएगा, समावेशी कहलाता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, कॉलमों और पंक्तियों के बी के रूप में आंकड़ों की क्रमबद्ध व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो सत्रह का राइट आंसर ए हो जाएगा, सरनियन। ठीक है, अठारह नंबर देखिए, इनमें से कौन सी सारणी बनावट के आधार पर है? तो अठारह का राइट आंसर आप ध्यान रखिएगा friends, right answer option number A हो जाएगा, जटिल सारणी। ठीक है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ग्राफ द्वारा किसकी जनगणना होती है? बताइए, ग्राफ द्वारा किसकी गणना नहीं हो सकती है, यहाँ पर पूछा गया है। तो आप याद रखिएगा ग्राफ द्वारा जो है ना यहाँ पर माध्य की गणना नहीं हो सकती है। ठीक है, उन्नीस का ए हो जाएगा। बीस नंबर देखिए, बीस नंबर बढ़ते हैं। बीस नंबर देखने से पहले अगर लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए आप सभी फटाफट, ठीक है, और शेयर कर दीजिए आप सभी, और चैनल से नए जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेंगे। ठीक है, पहला देखिए यहाँ पर बीस नंबर, वाई अक्ष का दूसरा नाम क्या है? तो वाई अक्ष का दूसरा नाम आपको याद रखना है, यानी मूजाक्ष है। ठीक है, राइट आंसर बी हो जाएगा। इक्कीस नंबर देखिए, माध्यिकी की गणना का आधार है, तो राइट आंसर इक्कीस का क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ओजाइव वक्र। बाईस नंबर देखिए, बहुलक को गणना का आधार है, तो बहुलक को गणना का जो आधार है तो वो आवृत्ति आयत चित्र है। राइट आंसर बाईस का ए हो जाएगा। तेईस नंबर देखिए, केंद्रीय प्रवृत्ति के अंतर्गत कौन से माप आते हैं? तो तेईस का डी हो जाएगा, यहाँ पर माध्यिका, बहुलक, समांतर माध्य तीनों आते हैं। राइट आंसर डी हो जाएगा इनमें से सभी। चौबीस नंबर देखते हैं, एक अच्छे औसत के गुण होते हैं, तो एक अच्छे औसत के गुण क्या होते हैं? ए, ए, सरलता, स्पष्ट एवं स्थिर परिभाषा, निरपेक्ष संख्या, तीनों होती है। राइट आंसर इनमें से सभी। पच्चीस नंबर देखिए, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप का सबसे अधिक प्रयोग होता है, तो आप याद रखिएगा पच्चीस का right answer option number B हो जाएगा, समांतर माध्य। ठीक है, छब्बीस नंबर देखिए, केंद्रीय प्रवृत्ति की सरलतम एवं सामान्य माप है, तो आप याद रखिएगा छब्बीस का राइट आंसर ए हो जाएगा, समांतर माध्य। ठीक है, सत्ताईस नंबर देखिए, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप की संख्या है, तो सत्ताईस का राइट आंसर बी हो जाएगा तीन। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन चलते हैं, देखिए माध्य विचलन निकाला जा सकता है, तो माध्य विचलन जो है ना माध्य के द्वारा निकाला जा सकता है। राइट आंसर 28 का भी हो जाएगा। 29 नंबर देखिए, अपकिरण की सर्वश्रेष्ठ माप है, तो 29 का right answer option number A हो जाएगा, परमाप विचलन। 30 नंबर देखते हैं, अपकिरण निम्न की सहायता से भी मापा जा सकता है, तो 30 का राइट आंसर भी हो जाएगा लॉरेंज वक्र के द्वारा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने आप सभी को यहाँ पर क्लास इलेवंथ Economics का मंथली एग्जाम अक्टूबर के लिए तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Answer key बता दिया, ठीक है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आप सभी फटाफट टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपना स्टडी जारी रखें। चैनल से नए जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक करके शेयर कर देंगे।